मात्र बीस रुपये में गाय भैंस को गाभिन ठहराएं। बहुत इस तरह कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हमारी जो गाय भैंस है वह गर्भ नहीं ठहर रही है, हमें क्या देना चाहिए, क्या करना चाहिए। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपकी गाय भैंस यदि गर्भ नहीं ठहर रही है तो उस स्थिति में आपको क्या देना चाहिए, आपका खर्चा भी ज़्यादा नहीं होगा और आप आसानी से बिना किसी दवा के भी आप अपने पशुओं को गर्भ ठहरा सकते हैं। बहुत इस तरह के पशुपालक हैं, उनके कमेंट्स आते हैं कि सर हम कुछ इस तरह के दूर दराज एरिया में रहते हैं, वहाँ पर हमें कई इस तरह की दवा है जो उपलब्ध नहीं हो पाती हैं, तो उसके लिए हमें क्या करें जिससे कि हमारा पशु गर्भ ठहर जाए और हमारे जो कुछ भी यदि आप बताएं वो हमारे यहाँ पर उपलब्ध हो जाए। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा। वीडियो जरूर लंबी होगी लेकिन स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर अभी नए आए हैं या पहली बार जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपके पशुओं में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत देखने को न मिले। देखो, यदि आपका पशु गर्भ क्यों नहीं ठहरता, आपने देखा होगा कि यदि आपका पशु गर्भ नहीं ठहरता है, बार बार रिपीट हो रहा है, कई इस तरह की दिक्कतें हो चुकी हैं, लेकिन फिर भी आपने कई इस तरह का ट्रीटमेंट भी करवा लिया, फिर भी यदि पशु गर्भ नहीं ठहरा है तो उस स्थिति में आप उनका उपयोग आप अपने पशु में कर सकते हैं, क्योंकि जो भी मैं आपको बताऊंगा वह आपके पशु में किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं करेगा, बट आपके पशु में बेटर रिजल्ट देगा। देखो, गर्भ क्यों नहीं ठहरता है, सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है कि यदि आपके पशु में किसी भी तरह की यदि कोई बच्चेदानी में इन्फेक्शन है या कोई अदर इन्फेक्शन है उसकी वजह से गर्भ नहीं ठहरता, या अदर कोई इस तरह की दिक्कतें हो गई हैं, या कोई आपके पशु में बहुत ही ज़्यादा हीट है उसकी वजह से कई बार पशु है वह गर्भ नहीं ठहर पाता है, तो भी पशु में दिक्कत हो जाती है। तो उन समस्या का समाधान भी आप अपने पशु में कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, देखो, एक तो आप अपने पशु की समय समय पर तो डीवर्मिंग, पेट के कीड़े मारने की दवा आप अपने पशु को देते रहना चाहिए ताकि आपको तीन से चार महीने के अंदर ताकि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत देखने को न मिले। साथ ही आप अपने पशु को अच्छा फीड सप्लीमेंट और मिनरल्स, ये आप अपने पशु को बहुत ज़्यादा जरूरी है, जो मैं इसके अंदर ऐड नहीं कर रहा हूँ। मिनरल्स आप अपने पशु को ज़्यादा देना जरूरी है ताकि आपके पशु में किसी भी तरह की कोई भी डिफिशियंसी देखने को नहीं मिले। तो बहुत इस तरह की कंपनियों के बहुत इस तरह के जो मिनरल मिक्सर पाउडर आते हैं वह आप अपने पशु को लगातार चालू रखें, चाहे आपका पशु दूध दे रहा है या यदि आपने पशु की ए आई करवा ली या क्रॉस करवा लिया है तो उस स्थिति में भी आप वह देते रहेंगे तो आपके पशु के शरीर के अंदर किसी भी तरह की कोई मल्टीविटामिन्स, मिनरल्स की डेफिशिएंसी नहीं होगी और उसकी वजह से आपका पशु बार बार रिपीट भी नहीं होगा और गर्भ भी ठहर जाएगा। अब देखो करना क्या आपको, जब यदि आपके पशु में इस तरह की यदि दिक्कतें हैं, इन दिक्कतों से यदि आपको बचना है तो सबसे पहले जो मैं आपको बताता हूं कि जब भी यदि आपका पशु हीट में आता है जैसे यदि आपका पशु आज हीट में आया तो उसी दिन से आपको जो मैं ये बता रहा हूँ वह स्टार्ट कर देना है। हीट में आने से आने वाले दिन से लेकर के ए आई व नेचुरल यदि आप करवा लेते हैं उसके तीन दिन बाद में भी आपको ये लगातार पाँच या छः दिन कंटिन्यूटी आपको ये देना है। तो इसके लिए आपको एक तो उपयोग करना है बोरेक्स सुहागा। जो बोरेक्स आता है वैसे इस तरह का ये केमिकल ही आता है, ये पाउडर रूप में आता है, लेकिन ये किसले रूप में भी आता है। इसे हम सामान्य भाषा में सुहागा बोलते हैं और इसका कई तरह के केमिकल नाम होते हैं जो कि आपको इतनी गहराई में जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो ये सुहागा है आपको कहीं पर भी पंसारी की दुकान में मिल जाएगा, जो कि एक सफ़ेद रंग का पाउडर आता है और किस लिए भी पाउडर आता है, जिस तरह से जिस तरह से आता है, जिस तरह से आपने फिटकरी देखी होगी। लेकिन फिटकरी बहुत इस तरह कमेंट्स कर सकते हैं कि फिटकरी और सुहागा एक होते हैं क्या? दोनों एक नहीं होते हैं। फिटकरी अलग होती है, सुहागा अलग होता है, यानी बोरेक्स अलग होता है। बोरेक्स सुहागा क्या होता है, इसमें गंध नहीं आती है। यदि आप सूंघेंगे तो इसमें गंध नहीं आती है, गंधहीन होता है। और जब इसका स्वाद होता है वह खारा होता है, यानी चखने में खारा होता है। फिटकरी में आपको पता है कि फिटकरी क्रिस्टली भी होती है, साथ में उसमें गंध भी आती है। ये अंतर है दोनों के अंदर, तो आप पहचान सकते हैं। अब सुहागा क्या करता है कि इसके अंदर बहुत इस तरह के गुण होते हैं, क्योंकि इसकी तासीर भी ठंडी होती है पशु के लिए। इसके अंदर बहुत इस तरह के जो किसी भी तरह का इन्फेक्शन है, वेजाइनल इन्फेक्शन है, अगर कोई दिक्कत हो गई है तो उसको कंट्रोल करता है, या स्वेलिंग आ गई या कोई इन्फेक्टेड हो गया तो ये इंटा इस प्रकार से एंटीबैक्टीरियल भी होता है। साथ साथ में यदि किसी तरह की कोई दिक्कत हो गई, स्वेलिंग आ गई, उनको भी ये कंट्रोल करने का काम करता है। एंटीसेप्टिक भी होता है, एंटी इन्फ्लामेटरी का भी ये काम करता है। तो बोरेक्स आपको लेकर के आना है। पर डे के हिसाब से आपको उससे पाँच ग्राम, देखो पाँच ग्राम से ज़्यादा आपको ये बोरेक्स नहीं देना है। इसकी डोज ज़्यादा देना भी पशु के लिए एक तरह के ज़्यादा नुकसान कर सकता है। इसकी डोज आपको लिमिट करनी है। देखो यदि आप डोज यदि आप ज़्यादा देंगे तो आप ए आई व नेचुरल यदि जब कराते हैं, उस क्रॉस कराने के बाद में इसकी डोज ज़्यादा दे देते हैं तो इसमें क्या होता है कि थोड़ा ओव्यूलेशन की प्रक्रिया को ये बाधित करता है। तो आपको वही डोज देनी है। तो आप पाँच ग्राम पर डे, पाँच ग्राम आप बोरेक्स ले लिया, उसको आपको क्या करना है कि तुवे पर आपको गर्म करना है। ये हवा के संपर्क में जिस प्रकार से तवे पर गर्म करेंगे तो ये पानी सा बन जाएगा, यानी पिघल जाएगा। ये पिघल जाता है, तवे पर गर्म कर लिया, पिघल गया। फिर ठंडा होने के बाद में उसे आप निकाल लें और आपको इसके अंदर मिक्स करनी है आपको हल्दी। अब देखो हल्दी आपको दस ग्राम से लेकर के बीस ग्राम, जिन पशु का वजन कम है तो आपको दस ग्राम, वजन ज़्यादा है तो आपको बीस ग्राम हल्दी आपको इसके अंदर मिक्स कर लेनी है। इसी के साथ साथ आपको इसमें ऐड करना है मिश्री। मिश्री ऐड करना है यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। मिश्री आप पचास ग्राम से लेकर के सौ ग्राम आपको रेशेदार जो मिश्री आती है उसका उपयोग करना है। पचास से सौ ग्राम, बॉडी वेट कम है तो पचास, ज़्यादा बॉडी वेट है तो सौ ग्राम।
मिश्री ऐड कर ली। अब जो ये तीनों चीज़ें आप ऐड कर लेते हैं तो इनके साथ आपको बेसन लेना है। आप बेसन भी देखो पचास ग्राम से लेकर के सौ ग्राम, ज़्यादा बॉडी वेट है तो वजन है तो सौ ग्राम बेसन, कम है तो पचास ग्राम। अब बेसन को क्या करना है कि पानी में मिला करके उससे आप गोंथ लेना है, यानी बेसन को गोंथ लेना है, एक लड्डू सा बना लेना है सिर्फ बेसन का। आपको उस बेसन के अंदर आपको क्या मिक्स कर लेना है, जो बोरेक्स आया था उसके अंदर मिक्स कर लेना है, जो आपने तुवे से गर्म करके निकाला है। उसके बाद में उसमें बेसन के अंदर लड्डू सा बनाया, उसके अंदर आपको मिक्स कर लिया। साथ में उसमें आपने हल्दी मिलाई, वह भी आपने उसके अंदर मिक्स कर ली। और साथ साथ में आपने जो के बाद में आप उसके चारों ओर से लपेट दिया बेसन के लड्डू के साथ। तो ये पर डे की डोज है, ये आप अपने पशु खिला सकते हैं। मीठे के स्वाद के तौर पर आपका पशु खा जाएगा, वैसे नहीं खा रहा है तो जो बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसमें मिला करके भी आप अपने पशु को दे सकते हैं। ये आप अपने पशु को दिन में एक बार आपको सुबह सुबह आप अपने पशु को खिला देना है। यदि आप अपने पशु को सुबह खाली पेट देंगे तो बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। ये कब देना है, जब यदि आपका पशु हीट में आता है उसी दिन से, जैसे आज आपका पशु ने डिस्चार्ज दिया, बा, बालवे दिए, डिस्चार्ज दिया, उसी दिन से स्टार्ट कर दें। और आपको जिस प्रकार से दो दिन या तीन दिन बाद में आप ए आई नेचुरल कराते हैं, उसके बाद में भी तीन दिन, यानी तीन दिन पहले और तीन दिन बाद लगातार आपको पाँच से छः दिन कंटिन्यूटी आपको ये प्रयोग करना है। यदि आपका पशु बोल रहा है तो भी आप पहले दे सकते हैं और साथ में तब भी देना है जब यदि आपका पशु हीट में आ जाता है तब तब से आपको स्टार्ट करके ए आई या क्रॉस करवाते हैं, उसके बाद में भी आप दो से तीन दिन उसके बाद में भी आपको ये देना है, पहले भी बाद में भी। साथ में यदि आप कंटिन्यूटी आप देंगे तो आपका पशु गर्भ ठहरने के चांस सबसे ज़्यादा बने रहेंगे, रिपीट नहीं होगा आपका पशु। आप घर पर आपको ये सब सुविधा उपलब्ध हो जाएगी। तो आप बिना दवा के द्वारा भी इस तरह से आप इनका उपयोग कर सकते हैं। फिर यदि पशु में इस तरह की दिक्कत होती है, ये खर्चा ज़्यादा नहीं है, ये पर डे की डोज है, इस तरह से आपको हर दिन ये डोज आपको बनानी है। इस तरह से आप अपने पशुओं में इस तरह से बीस रुपये का पर डे का खर्चा आता है, लेकिन ज़्यादा खर्चा आपको आएगा नहीं। जो ये घर पर भी मिल जाता है, जिस प्रकार से चना बेसन है, इस प्रकार से हल्दी है, सब ये है, जिस सुहागा बोरेक्स वो आपको लेकर के आना है, थोड़ी मिश्री लानी है, वो भी आपको घर पर मिल जाती है। तो इसे आप अपने